काफ़ी दिनों पहले हमने इंडिया मार्ट को डिस्कस किया था और तब भी मैंने कहा था जो स्टॉक मुझे पसंद होते हैं मैं भाई पेशेंस रख लेता हूँ। बेशक भाई लोग फोमो में रहते हैं। काफ़ी दिनों पहले भाई कई सारे बंदों ने कमेंट्स भी किया था, इंडिया मार्ट सर भाग नहीं रहा है, क्या करा जाए क्या नहीं करा जाए। काफ़ी लोग इसमें फंसे हुए थे। जब ये स्टॉक भाग रहा था काफ़ी तेज़ी से, ये पाँच हज़ार से चला गया था नौ हज़ार नौ सौ कुछ निन्यानवे कुछ, इसका दस हज़ार के आसपास का हाई है, बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में गया था सीधे, तब लोग इसके पीछे भागते थे। और जब ये बाइंग के आसपास आया था, हमने पहले एक डिप लगाई थी सात हज़ार आठ सौ के आसपास, तब हमने ख़रीदा था यहाँ पर ये सपोर्ट के आसपास कहीं पे। उसके बाद इसमें और गिरावट हुई तो हमने सात हज़ार के आसपास और इसको भाई ऐड किया था और ये छः हज़ार छः सौ के आसपास तक गया था, तब वेट एंड वॉच डाल दिया था हमने, कहा चलो इसमें रिकवरी आएगी तब देखते हैं। तो ये दो लेवल पे हमने ऐड किया था। अभी अच्छे खासे प्रॉफिट में अच्छा बिल्कुल अभी देखो लेटेस्ट भागा ये स्टॉक। तो जिन लोगों ने भी पेशेंस रखे उस समय, मैंने बताया भी था कि भाई पेशेंस रखिए, स्टॉक अच्छा है, स्टॉक में कोई ख़राबी नहीं, बी टू बी कंपनी है, ज़्यादा कोई कंपटीशन है नहीं। हाँ एक जस्ट डायल ज़रूर आया था इस इनके बिजनेस में, लेकिन कोई ज़्यादा इतना कंपटीशन दे नहीं पाएगा जस्ट डायल। बेशक बेशक उसको अभी उसने एक्वायर कर लिया है रिलायंस ने, लेकिन फिर भी इंडिया मार्ट का काफ़ी बढ़िया बिजनेस है इनका, काफ़ी ज़्यादा इनके पास मतलब प्रोजेक्ट हैं, नए नए चीज़ें ये करते रहते हैं और आने वाले टाइम में भी मुझे लगता है ये अच्छा करेंगे। और अगर आर एस आई की बात करोगे तो बिल्कुल ओवरबॉट हो गई है यहाँ पर और यहाँ बाई सिग्नल बन रखा है। तो ये चीज़ें देखो मैंने आपके साथ डिस्कस कर ली हैं, तो इससे आपको एक भाई लर्निंग ले लेनी चाहिए। अच्छा स्टॉक है और अगर उसमें टाइम लग रहा है तो भाई आपको पेशेंस रखनी है, कभी भी उसमें लॉस बुक नहीं करना है। इंडिया मार्ट में हमने कई बार डिस्कस किया था, कई सारे कमेंट्स आए थे उस समय, काफ़ी लोगों को पैनिक हो रहा था, तब भी मैंने कहा था आप पेशेंस रखिए, अच्छा स्टॉक है, ऊपर आ जाएगा। और इन चीज़ों से आप लर्निंग ज़रूर ले सकते हैं। मैं हमेशा से कह, कहता हूँ कि भाई बिलीव लर्निंग पे रखिए। स्टॉक मार्केट में लॉस होता रहता है, प्रॉफिट भी होते रहते हैं, लेकिन आप अगर लर्निंग सीखते रहेंगे टाइम टू टाइम, किस तरीके से, जिस तरीके से कभी आप अगर भागते हो स्टॉक के पीछे भाग रहे हैं, अगर वहाँ फंस जाते हैं, तो लर्निंग्स आपसे सीखते रहेंगे तो आप कभी भी स्टॉक मार्केट में इवन खुद से भी अगर करेंगे तो भी मतलब कभी भी आप धोखा नहीं खाएंगे, कभी भी लॉस बुक नहीं, लॉस नहीं होगा आपको। मतलब 95%, 5% तो कहीं पर भी कुछ हो सकता है, उसको तो मैं नहीं मानता, लेकिन 95% आप रिस्क फ्री ट्रेड ले पाएंगे खुद से। और प्रॉफिट देखो मैं हमेशा से कहता रहता हूँ कि अब तो ये स्टॉक भाग गया है, काफ़ी तेज़ी से भागा है, आर एस आई ओवरबोट हो गई, तो प्रॉफिट बुकिंग कभी भी इसमें आ सकती है। तो आप अभी जो भी जो जिन उस टाइम में भाई जिनने भी खरीद रखा था तो काफ़ी बढ़िया 25% के आसपास, 30% के आसपास प्रॉफिट हो रहा होगा। तो आप भाई बुक कर सकते हैं पार्सली प्रॉफिट। मुझे तो लॉन्ग टर्म के लिए भी काफ़ी बढ़िया पसंद है इंडिया मार्ट, तो मैं पार्सली प्रॉफिट बुक कर लिया है मैंने आज और मैं इसको लॉन्ग टर्म के लिए रख रहा हूँ। अभी आगे देखते रहेंगे, अगर जब तक कोई फंडामेंटल या भाई कोई और चेंजेस नहीं आते हैं। अभी तक के लिए तो फंडामेंटल काफ़ी अच्छे हैं। अगर देखोगे तो बाकी भी प्रमोटर वगैरह भी ठीक ठाक हैं। तो ऐसी कोई अगर फंडामेंटल में चेंज आएगा तब भाई व्यू मेरा चेंज होता है किसी स्टॉक में। वैसे तो मैं चेंज करता नहीं हूँ व्यू, तो इसलिए टाइम टू टाइम आपको पता है मैं मतलब जो भी पोर्टफोलियो उसको चेक करता हूँ, उनके स्टॉक्स को चेक करता हूँ, क्या उनमें कोई उनके भाई फंडामेंटल्स में चेंज तो नहीं आया है। अगर होता है तो भाई उसको फिर उसी समय मैं उसको निकाल देता हूँ पोर्टफोलियो से और उसको भाई प्रॉफिट को बुक करके उसको भाई और किसी स्टॉक जो अच्छा फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग हो उसमें लगाता हूँ। ये तो आपको मेरी स्ट्रेटजी पता ही होगी। तो यही स्ट्रेटजी है। बाकी देखो वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कर देना, चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और अभी तो देखो हम जा नहीं रहे हैं इसके पीछे, आपको पता है भागते स्टॉक के पीछे मैं भागता नहीं हूँ। और बाकी देखो आपकी मर्जी है, आपका पैसा है, अपने financial advisor से पूछ सकते हो। सुननी सबकी है, करनी अपनी है। चैनल पर आए चैनल सब्सक्राइब कर देना, वीडियो दोस्तों के साथ शेयर कर देना। जय हिंद दोस्तों।